श्री कृष्णपाद युगलं सिरसानमामी यत्रान वितश्रुकि गणोन विरोधमेती यद्ध्यान योग निरताश्यदाप्नवंती केश्यंद्रवंद्यमनिशं मनसागिराच श्री रामचंद्र रगुनाथ जगच्छरण्य राजीव लोचन धनुर्धर रावनारे सीतापते रगुपते रगुवीर राम त्रायश्वकेशवहरे शरणागतम्द्र व्यास्पिट्फर विराजमान हमारे परम शनेही अपनी रसमई मधुरवानी से हरवान श्री आगवेंद्र सरकार की महिमा का निरंतर गुरुगान करने वाले श्रुमर्ली धर्जी महराज इस संपूर्ण कार्यक्रम के निमित्र सुत्रधार श्रीमती मीनाजी मंचस्त संत महन्त समुपस्थित समस्त भगवत चरणानुरागी परमभाव भक्त मानुभाव भगवत रश्पिपाशो भक्ती मती माताएं अत्यन्तो आनंदकान हो आज इस पंडाल में माता जानकी का चरित्र स्रवन करने को प्राप्त हो रहा है वो भी हमारे मुल्ली धर्जी की रस्मई समधुरवारी में देखिए जहां माता जानकी का चरित्र हो और वहाँ पर निंबार के संप्रदाई की उपस्थिती ना हो ये संभव नहीं है क्योंकि हमारी तो उपास नहीं वही है माता जानकी हो या हवती परमालादिनी शक्ति श्री राधा हो वस्तुत है एक ही है वही परमालादिनी शक्ति रामावतार के समय माता जानकी के रूप में प्रकट होती है तो वही लिलावतार प्रिशनावतार के समय श्री राधा के रूप में प्रकट होती है और यह उपदेश माता जानकी ने स्वयम हनुमत लाल जी महराज को किया जब संपुर्ण युद्ध समाप्त हो गया भगवान रागवेंद्र सरकार युद्ध्या पधारे और माता जानकी और हरवान श्रागवेंद्र सरकार विराजमान है सभी कारिय संपादित हो चुके हैं कृत कारियम ज्ञान पेक्षम महामतिम महामतिम यहाँ पर हनमत लाल जी के लिए संबोदन है तो ज्ञाना पेक्षम, ज्ञान की अपेक्षा से, ज्ञान यहां पर साधरन कोई ज्ञान नहीं, अभी तो वह पराभक्ती का ज्ञान, उस पराभक्ती के ज्ञान को अर्जित वस्तुत है तो अनुमान ज्मारत स्वयम परम ज्ञानी हैं, महामती हैं, परन्तु भगवान के श्री मुख से उस पराभक्ती को श्रवन करने की कामना से, मनशा से, अभवान के सन्मुख हाथ जोड़कर खड़े हो जाता है भगवान राभक्ती का ज्ञान प्राप्त करना चाहते हैं, तो भगवान ने विचार किया, कि इस पराभक्ती का ज्ञान मुझसे भी अधिक, यदि कोई सहज और सरल रूप में प्रदान कर सकती हैं, तो वो माता जानकी है तोनों ने माता जानकी की और संकेत किया, कि आप अनवान जी की, इस इच्छा को, इस कामना को पुर्ण करें, और वह पराभक्ती का ज्ञान क्योंकि वो तो अंगे तवामे विशवान, उजामदा, विराजमाना, अनुरूप सवभगाम है न, जिस प्रकार भगवान की इच्छा हो, उसको मुर्द रूप में प्रकट करना, अनुरूप सवभगाम, ये प्रिया जी का कारे है, जानकी जी का कारे है तो जानकी जी ने वहाँ पर हनुमत लाल जी को बड़ा ही सुंदर उपदेश दिया है केहनुमान, ये जो हगवान यहाँ पर विराज्मान है ये कोई साधारण केवल अयुध्या के राजा मात्र नहीं है रामम विद्धी परम ब्रह्मम ये प्रभ ब्रह्म हगवान, शाक्षात हगवान ही है और इनी के द्वारा ये सब कुछ घटित होता है तौनमान जी ने पूछा अमाता श्री यदि इनी के द्वारा सब कुछ घटित होता है तो ये आप में वियोग, आप में विभक्ती क्यों हुई, इसका क्या कारण है और आप भगवान के वामांग में विराजित होकर आप क्या करती है, तब वहाँ पर जानकी जी उपदेश देती है, प्रासुंदर के माम विद्धी, मूल प्रकृतिन, सरगस ठित्यन्त कारिणिम अर्थात, ये तो भगवान स्वयम विराजमान है ही परब्रह्म, तश्य सन्निधी कारें, इनके सानिध्य को प्राप्त करके, इस संपूर्ण संसार, इस प्रकृति को जन्म देना, इसका पालन करना, और इसका संधार करने वाला जो तत्व है, वो परमालादनी शक्ती में स माम विद्धी, मुझे जानो, मेरे द्वारा ही स्थेम स्रिष्ठी लया मोक्ष कारणम, अर्थात, इस स्रिष्ठी का प्रारम्ध भी मुझ से है, ये स्रिष्ठी स्थिर भी मुझ में है, और इस स्रिष्ठी का लया भी मेरे द्वारा ही संपादित होता है, ये बड़ा वक् यहाँ पर अनुवान जी महराद को माता जानिकी ने दिया है और ठीक इसी प्रकार ब्रह्म ज्यानी उद्धव जी को वहाँ पर माता श्री भगवती श्री राधा ने वहाँ पर यह ज्यान यही उपदेश उद्धव जी को दिया है तो बड़ी समानता है अनुरूप जहां हगवान की जैसी लालसा होती है वस्तुत है अभी आप मुलिदर जी के मुखारविंदी से सुन्दर जब वियोग जो हगवान का हुआ है वियोग क्यों हुआ वस्तुत है कोई वियोग नहीं है हगवान को और जानकी जी को कोई विभक्त कर ही नहीं सकता वो तो सदैव एक स्वरूप सदा द्वई नाम राधा माधव रूप कम अत्वा सीता राम रूप कम सदैव एक ही स्वरूप है परंतु क्रीड नार्थम द्विधा भूत लीला करने के लिए क्रीडा करने के लिए और रसिक संत महापुरुशों को आनंद प्रदान करने के लिए एक स्वरूप से दो रूप में विवक्त होते हैं वस्तोत है सीताराम राधे कृष्ण एक ही स्वरूप है तो उनका जो चिंतन है उनके स्वरूप की सुन्दर महीमा का गुणगान मैंने जब चर्चा हुई थी कुम्भावसर के समय हमरे मुलिधर जी महाराज से निंबार के नगर में आपके द्वारा इतना सुन्दर नानी बाई का माईरा वस्तोत है इतना रमणी है और इतना अधुद हुआ समस्त संत समाज ने वहाँ पर आनंद प्राप्त किया उसी समय जब चर्चा हो रही थी तो इस कारेक्रम का मुझे जानकारी प्राप्त हुई और बताया कि जान की चरित्र होगा तो मेरा मन तो ये था कि मैं पूरे सब्त दिवस यहाँ पर रहकर श्रवन करूं और वह आनंद प्राप्त करूं परंतु आप सभी को विदित है आचे रिपीट की सब व्यस्तताएं उस कारण से परंतु कुछ समय के लिए ही सही कुछ क्षणों के ही लिए ही सही मुझे वो जो अम्रित स्वरूप भगवत स्री माता जानकी का चरित्र स्वन करने के लिए मिला मैं स्वयम को बड़ा ही परंसोभाग्यशाजी अन्हों करता है और आज तो अभी जानकर ही प्राप्त हुई स्वामी जी महराज भी पढ़ारे थे और चिदानंद स्वामी जी भी पढ़ारे तो सभी का आप सभी को उनका भी दर्शन उनका भी सदुप देश प्राप्त हुआ तो जिस प्रकार हमारी माता जानकी नहीं संपूर्ण संसार के लिए एक आदर्श प्रश्टुत किया कि एक आदर्श पत्नी कैसी हो आदर्श मा कैसी हो एक आदर्ष रानी कैसी होनी चाहिए आदर्ष पुत्री कैसी हो ये सब कुछ सर्वगुन संपन यदी हम कह सकते हैं तो केवल माता जानकी को कह सकते हैं और ये हमारी अनादि वैदिक सनातन संश्कृती का ही स्वरूप है कि आज भी हमारी ये माताएं यदी किसी का अनुशरन करना चाहती हैं तो वो माता जानकी है उनके चरित्र को आत्मसात करना चाहती है और इसका साक्षात उधारन हमें श्रिमती मीना जी के रूप में प्रकट होता है कि इतना सुंदर भगवे आयोजन यहां पर आयोजित करके और समाज के लिए राश्वर के लिए किस प्रकार एक आदर्ष नारी का स्वरूप होना चाहिए यह हमें मुर्लिदर जी के मुखारविंद से शवर्ण करने को प्राप्त हो रहा है तो जिस प्रकार प्रियशिष्यम अर्जुनम निमित्य कृत्य गीता सास्त्रम समुपुदिष्टर अर्जुन निमित्य बने और संपुर्ण संसार को गीता का उपदेश प्राप्त हुआ उसी प्रकार हमारी माता स्वरूप मीना जी इस संपुर्ण कारिक्रम की निमित बने और सभी को यह सुन्दर उपदेश उप्राप्त हो रहा है आज विश्राम दिवस है कल विश्राम दिवस है तो आज मुझे अच्छारा में आज ही आ गया पर मुझे लगा आज विश्राम दिवस होगा तो बंडारा आज ही मिलेगा पर आप बता अकल होगा सब बंडारा नो दिन से चल रहा है ठीक है तभी ले लेंगे प्रशाप्श कुछ तो बड़े सरल हमारे मुर्ली धर जी महाराज और इनका बड़ा भाव इतनी आत्मियता मुझसे विशेश और आपके द्वारा जो सुन्दर राम कथा का गुणगान संपूर्ण विश्व में हो रहा है वस्तुत है भगवान के नाम का गुणगान सभी को आनंद प्रदान करने वाले मुर्ली धर जी के लिए आपके अरधांगिनी श्रिमती मीना जी के लिए भगवान श्रिरागवेंद्र सरकार श्रिराधम आधव के युगल चरनारविंदों में यही अभ्यर्तना कि आप दोनों सदेव चिरकाल तक स्वस्थ रहते हुए इसी प्रकार सभी को आनंद प्रदान करते रहें इसी मंगल मैं भावना के साथ मैं अपने भावों को भी रामी देता हूं